नमस्कार दोस्तों, QuriousWealth and Qurious Box में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम एक नए IPO के बारे में बात करने वाले हैं जो कि मंडे से मार्केट में आएगा, जिसका नाम है sona comstar. इस IPO का डिटेल रिव्यू मैं इस वीडियो में करके आपको बताऊंगा और जिससे आपको पता चलेगा कि इस IPO में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको कितना पैसा बनने की उम्मीद है। क्या इस IPO में अप्लाई करने के बाद, आपकी लिस्टिंग होने के बाद आपको listing gain मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये चीज़ तो हमको पता चल जाती है। लेकिन listing gain होने के बाद या फिर IPO अलॉटमेंट होने के बाद आपको इस Stock के अंदर बने रहना है लंबे ड्यूरेशन के लिए या फिर listing gain लेके निकल जाना है, वो चीज़ पता चलती है कंपनी किस तरीके की है, उसके उसके कस्टमर कौन से हैं, बिजनेस किस तरीके का है, फाइनेंशियल कंडीशन कैसी है। तो ये सारी चीज़ें डिटेल में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को छोड़ के किसी और वीडियो की तरफ मत चले जाइएगा, डिटेल में इस वीडियो को आखिर तक देखिए। ग्रे मार्केट प्राइस के हिसाब से इसका क्या listing gain हो सकता है वो भी मैं आखिरी में आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन का जो बेल है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको Stock Market से जुड़ी हुई सारी वीडियो सही समय पे मिलती रहे। आप देख सकते हैं मैं Stock Market से रिलेटेड बहुत सी महत्वपूर्ण वीडियो अपलोड करता रहता हूँ, बहुत सी स्ट्रेटजीज भी शेयर करता हूँ अपने इस चैनल के अंदर, और अपने Telegram channel में भी Stock Market से रिलेटेड जो चार्ट्स होते हैं डेली बेसिस पे मैं वो भी शेयर करता रहता हूँ। तो आप मेरा Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले मैं बताऊंगा IPO की टाइमलाइन के साथ कि IPO कब से ओपन होने वाला है। तो 14 जून से, जैसा मैंने पहले बताया, मंडे से ये IPO आप सभी के लिए ओपन हो जाएगा, आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डे जो है वो 16 जून की सेट की गई है। IPO के अलॉटमेंट की जो डेट है वो 21 जून की है, यानी इस दिन तक आपको पता चल जाएगा कि आपको IPO मिला है या नहीं। IPO में अगर आपका अलॉटमेंट नहीं होता है तो आपका पैसा 22 जून से रिफंड करने का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। लिस्टिंग जो है एक्सचेंज के अंदर वो 24 जून को हो जाएगी। अगर मैं और डिटेल्स, बेसिक डिटेल्स के बारे में बताऊं इस IPO से रिलेटेड, तो इस IPO का जो इशू साइज़ है वो आप देख के बहुत खुश हो गए होंगे कि वाह, 5,550 करोड़, यानी कि बहुत बड़ी वैल्यू का ये IPO आने वाला है। लेकिन क्या ये बड़ी वैल्यू Investors के लिए बहुत अच्छी है? क्या हम सभी को इससे फ़ायदा होगा? इस इसको मैं आगे चल के बताऊंगा जब मैं इस IPO को ऑब्जेक्टिव आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो इस IPO के ऑब्जेक्टिव को देखना मत भूलिएगा। फेस वैल्यू दस रुपये प्रति इक्विटी शेयर की सेट की गई। IPO का जो प्राइस बैंड है वो दो सौ पचासी से दो सौ इक्यानवे का रखा गया है। इसका जो लॉट साइज है वो 51 शेयर्स का सेट किया गया है, यानी कि अगर एक लॉट आप अप्लाई करते हैं तो चौदह हज़ार आठ सौ रुपये आपको एक लॉट अप्लाई करने के लिए लगेंगे। चलिए अब इस कंपनी के बारे में देख लेते हैं, साथ ही साथ प्रोडक्ट फोलियो या क्लाइंट्स जो हैं उनके बारे में भी मैं आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन देना शुरू करता हूं। सबसे पहले अगर कंपनी के बारे में मैं आपको बताऊं तो ये जो कंपनी है काफ़ी पुरानी है, 1995 से चल रही है। अच्छी लीडिंग ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी की कंपनी है, ऑटोमोटिव सेक्टर से बिलोंग करती है। अगर इस कंपनी के काम की बात की जाए तो ये जो कंपनी है बेसिकली डिज़ाइन करती है, मैन्युफैक्चर करती है और सप्लाई करती है हाई क्वालिटी के मिशन क्रिटिकल जो ऑटोमोटिव कंपोनेंट होते हैं, जैसे कि डिफरेंशियल एक्सल असेंबली हो गई, गियर्स हो गए, convention and micro hybrid starter motor जो होते हैं, जो कि बहुत ही क्रिटिकल होते हैं और बहुत ही सेंसिटिव होते हैं, उस तरीके के कंपोनेंट को एक कंपनी बनाती है, उनका डिज़ाइन करती है। 2020 में ये कंपनी टॉप 10 ग्लोबल प्लेयर्स थी जो कि डिफरेंशियल बेवल गियर बनाते हैं या उस सेगमेंट में काम करते हैं। तो आप ये भी देख के खुश हो रहे होंगे कि ये कंपनी टॉप 10 ग्लोबल, कुछ चीज़ें होती हैं जो सिर्फ इंडिया में टॉप 10 में होती है, लेकिन ये कंपनी ग्लोबल लेवल पे अपने पहचान बनाने में सक्सेसफुल हुई है। अब अगर मैं इनके कस्टमर्स की बात करूं कि इसके कस्टमर या क्लाइंट्स कौन-कौन है, तो इनके क्लाइंट्स में बहुत बड़ी लिस्ट है जो कि एंड जो कि OEMs भी आते हैं। आप देखेंगे पूरे जो भी कस्टमर्स हैं, अमेरिकन कस्टमर हैं, इंडियन कस्टमर हैं, एशियन कस्टमर हैं, या फिर मैं चाइनीज़ कस्टमर बोलूँ, यूरोपियन कस्टमर हैं, तो ओवर the world in जहाँ जहाँ ऑटोमोटिव सेक्टर काफ़ी बड़ा माना जाता है उन सभी जगह इस कंपनी के कस्टमर है। अगर आपने कस्टमर्स के नाम देखे होंगे तो भी आपको समझ गया, समझ में आया होगा कि कितने बड़े-बड़े इनके क्लाइंट्स या इनके कस्टमर्स की लिस्ट है। अब अगर इनके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की बात करूं कि कहां-कहां से ये कंपनी ऑपरेट करती है, तो इस कंपनी के total 9 manufacturing unit and assembly plants हैं जो कि India, China, Mexico and US को कवर करते हैं। अगर मैं इनकी इंडिया की facility China, Mexico and US की मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं तो वहां से वो conventional and micro hybrid starter motor और BLDC traction Motors जो हैं वो मैन्युफैक्चर करते हैं। गुरुग्राम, मानेसर, पुणे जहां इनके मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वहां से ये डिफरेंशियल गियर, डिफरेंशियल असेंबली और बाकी दो अलग-अलग तरीके के जो गियर्स होते हैं वो उन प्लांट में मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। ये सब तो हो गया। अब अगर मैं इनके रेवेन्यू की बात करूं कि कंट्री वाइज एक कंपनी किस तरीके से रेवेन्यू जनरेट करती है, तो आप देखेंगे नॉर्थ अमेरिका से इनका सबसे ज़्यादा ऑलमोस्ट 50% या फिर मैं बोलूँ स्पेसिफिकली 42% का जो रेवेन्यू है ये नॉर्थ अमेरिका से जनरेट करते हैं। 26% का रेवेन्यू ये इंडिया और यूरोप से जनरेट करते हैं और 6% का जो रेवेन्यू है ये करंटली चाइना से जनरेट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इनका रेवेन्यू भी जो है किसी एक कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। अब अगर इस कंपनी के मैं पॉजिटिव्स की बात करूँ जो कि फ्यूचर में इनके लिए अच्छी हो सकती है। आप देखेंगे कि कंपनी जो है लीडिंग मैन्युफैक्चरर है और सप्लायर है ग्लोबल ईवी मार्केट में। लार्ज इनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, बहुत सारे मैंने प्रोडक्ट्स दिखाए थे आपको जो जो कि ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। अगर जैसा मैंने आपको बताया इनकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ये ज्योग्राफी के वाइज से, व्हीकल सेगमेंट के हिसाब से, कस्टमर के हिसाब से अच्छी खासी डाइवर्सिफाई है। ट्रैक्टर सेक्शन में भी ये है, सीवी सेक्शन में भी है, पीवी सेक्शन में भी है। और जैसा मैंने आपको इनका ग्लोबल प्रेजेंस बताया तो हर मेजर कॉन्टिनेंट में इस कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, वो भी इसके लिए फ्यूचर में एक अच्छी बात है। स्ट्रॉन्ग इनका रिसर्च एंड डेवलपमेंट कैपेबिलिटी है, कंसिस्टेंट इनकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, जिसको मैं आगे चल के आपको बताने वाला हूँ। अब आती है एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो कि है ऑब्जेक्टिव। जैसा मैंने बताया था कि हमको 5500 करोड़ का IPO का इशू साइज दिख रहा है, लेकिन क्या उसका उतना वैल्यू है? तो ऑब्जेक्टिव से हमको वो चीज़ पता चलेगी। आप इसमें देखेंगे ऑफर फॉर सेल के लिए ही 5250 करोड़ का वैल्यू रखा गया है, यानी कि इनके जो करंट इन्वेस्टर हैं या प्रमोटर्स हैं उसमें से कोई अपना स्टेक सेल करके जाने वाला है और ये जो 5250 करोड़ रुपए हैं ये पूरे के पूरे उस साइड चले जाएंगे। ना तो कंपनी इस चीज़ को यूज़ कर पाएगी और ना ही इस अमाउंट का इस यूटिलाइजेशन किसी भी तरीके के एक्सपेंशन प्लान में नहीं हो पाएगा। तो फिर 5550 करोड़ में से कंपनी को क्या मिलने वाला है? तो फिर बचा हुआ जो 300 करोड़ है वो कंपनी सिर्फ फ्रेश इशू लेके आ रही है, यानी कि सिर्फ उतना ही अमाउंट जो है कंपनी यूटिलाइज करेगी, जो कि होगा अपना रीपेमेंट ऑफ किसी भी तरीके के लोन को और जो कंपनी के जनरल कॉर्पोरेट पर्पस होते हैं उसको इस्तेमाल करने के लिए। ये चीज़ मैंने आपको पहले बताई थी कि आपको ऑब्जेक्टिव देखना है कि कंपनी IPO क्यों लेके आ रही है। IPO लेके आई है इतना बड़े अमाउंट का, लेकिन उसमें से यूज़ कितना कर रही है, सिर्फ 300 करोड़। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ होती है जब आप किसी भी IPO में लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से अप्लाई करें। चलिए अब मैं आपको इस कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में बताता हूं कि कंपनी किस तरीके से परफॉर्म कर रही है। तो उसके लिए मैं आपको प्रीवियस तीन साल का फाइनेंशियल डेटा लेके आया हूं, मार्च 2019 से लेके मार्च 2021 तक। इसमें आप देख सकते हैं कंपनी की टोटल एसेट वैल्यू जो है वो 16,300 मिलियन से बढ़ के 21,700 मिलियन के पास हो चुकी है। टोटल रेवेन्यू जो है 7000 मिलियन से बढ़ के डबल हो चुका है। जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की मैं बात करूं तो वो भी 1700 मिलियन से बढ़ के 2150 मिलियन का हो चुका है। आप इसमें ये भी चीज़ देख सकते हैं कि लॉकडाउन की वजह से या कोविड सिचुएशन की वजह से इसमें काफ़ी कुछ गिरावट आई होगी और उसके बाद भी कंपनी ने इतनी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। तो ये एक फाइनेंशियली बोला जाए तो ये कंपनी काफ़ी अच्छी करंटली नज़र आ रही है। अब अगर वैल्यूएशंस की बात करूं तो कंपनी का करंटली वैल्यूएशन या फिर ईपीएस जो है लगभग 3.75 का निकल के आता है, यानी कि अर्निंग पर शेयर जो है वो 3.75 की निकल के आती है। वहीं अगर मैं पी रेशो बताऊं तो 77.6 का निकल के आ रहा है और रिटर्न ऑन नेट वर्थ जो कि है 16.5 की निकल के आई है। तो हमको लिस्टिंग गेन जो है वो बेसिकली पता चलता है ग्रे मार्केट प्राइस से। तो उसके लिए करंटली हमारा जो ग्रे मार्केट प्राइस है वो रेंज कर रहा है 12 से 15 रुपए का ही। जी हाँ, इसका जो ग्रे मार्केट प्राइस है या ग्रे मार्केट है उसमें इस IPO को लेके बहुत ज़्यादा उत्साह नहीं है, लोग बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। करंटली एक दो बायर और सेलर ही इस IPO को ले के लिए इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। ज़्यादातर जो इंटरेस्ट है वो दूसरे IPO को लेकर के है, जिसका वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप उसको भी देख सकते हैं। अगर बारह रुपये के हिसाब से मैं देखूं तो इस IPO में आपको मात्र छह सौ रुपये का ही लिस्टिंग गेन होने की पॉसिबिलिटी नज़र आती है। अगर इसका लेटेस्ट ग्रे मार्केट प्राइस आपको पता करना है तो आप मुझे टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, या फिर IPO लिस्ट होने से पहले या फिर जो तीसरा दिन होगा उस दिन मैं दोबारा से एक वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें आप देख के अपना डिसीजन भी ले सकते हैं। एज अ डिस्क्लोजर बताना चाहूँगा, जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने इस वीडियो में शेयर की है वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए, मैं किसी को भी बाय या सेल का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ या इस IPO में अप्लाई करने का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। अगर आपको मेरी दी हुई जानकारी अच्छी लगती है तो, तो फिर आप अपने किसी भी फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार डिस्कस करने के बाद ही इस IPO में अप्लाई करें।